खमा घणी Mharo Rajasthan पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो सारे एमआरपीएन्स? I hope आप सभी अच्छे हैं। और आज की जो लेटेस्ट न्यूज़ है वो है स्कूल व्याख्याता first grade, second grade, third grade exam के रिजल्ट को लेकर, रिजल्ट कब आना चाहिए, ठीक है। तो इसमें कैंडिडेट्स के, अभ्यर्थियों की कुछ डिमांड है कि कौन से एग्जाम का रिजल्ट पहले आए, कौन से का बाद में आए। अगर इन के रिजल्ट में थोड़ा सा भी गड़बड़ी होती है या एक साथ होते हैं तो उससे काफी सारे शिक्षक पद खाली रह सकते हैं। तो जानते हैं पूरा केस क्या है इसके बारे में। शिक्षा विभाग ने तीन बड़ी शिक्षक भर्तियों के लिए परीक्षाएं आयोजित कर चुके हैं, हो चुके हैं। अब युवा बेरोजगार इन तीन भर्तियों के परिणाम का इंतजार कर रहे हैं। उनको लेकिन डर है परिणाम जारी होने का, सिस्टम गड़बड़ाया तो इन भर्तियों में बहुत सारे पद जो है खाली रहने की नौबत आ सकती है। तो इसीलिए अभ्यर्थी डिमांड कर रहे हैं जिस भर्ती की परीक्षा पहले हुई उसी का परिणाम भी पहले आना चाहिए। तो उसके मुताबिक सबसे पहले स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा हुई, यानी कि स्कूल लेक्चरर, तो उसका परिणाम पहले आए। उसके बाद वरिष्ठ अध्यापक वाली हुई है तो उसका आए, और सबसे लास्ट में थर्ड ग्रेड शिक्षक भर्ती, तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती का परिणाम जारी होना चाहिए, ठीक है। सरकार को इन्हीं पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए जो है परिणाम जारी करना चाहिए और ज्वाइनिंग करनी चाहिए, ठीक है। तो ये कह रहे हैं। अगर ऐसा नहीं हुआ तो क्या दिक्कत आ सकती है, देखें। बड़ी संख्या में अभ्यर्थी ऐसे हैं जिन्होंने तीनों फॉर्म फिल किए हैं, तीनों पेपर दिए हैं, जैसे कि स्कूल व्याख्याता, वरिष्ठ अध्यापक और थर्ड ग्रेड शिक्षक भर्ती लेवल टू। अगर सबसे पहले थर्ड ग्रेड का रिजल्ट जारी कर दिया तो वो अपनी ज्वाइनिंग ले लेगा, उसका सिलेक्शन हो गया। उसके बाद यदि व्याख्याता या वरिष्ठ अध्यापक का आता है तो फिर वो ऑब्वियसली थर्ड ग्रेड वाले को छोड़ के व्याख्याता या वरिष्ठ अध्यापक की ज्वाइनिंग लेगा, तो उसका थर्ड ग्रेड वाला पद क्या रह जाएगा, खाली हो जाएगा। तो ये दिक्कत आ सकती है, शिक्षक भर्ती का पद खाली रह जाएगा। तो बहुत सारे जो मतलब कैंडिडेट्स लग सकते थे वहां पे, तो इस तरीके से वो खाली रह सकते हैं। तो इसीलिए बोला गया है पहले स्कूल व्याख्याता का, फिर वरिष्ठ अध्यापक और फिर थर्ड श्रेणी का शिक्षक यानी थर्ड ग्रेड का एग्जाम जो है वो रिजल्ट जो है डिक्लेयर किया जाना चाहिए। अगर ऐसा करते हैं तो पद खाली रहने की संभावना खत्म हो जाएगी, ठीक है। तो रा-, राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ के जो अध्यक्ष हैं उन्होंने बताया कि उन्होंने शिक्षा मंत्री, आरपीएससी अध्यक्ष, चयन बोर्ड के अध्यक्ष से मांग की है तीनों शिक्षक भर्तियों में जिस प्रकार परीक्षा हुई है उसी प्रकार से उनका परिणाम और ज्वाइनिंग का सिस्टम भी होना चाहिए, ठीक है। तो ये बे-, अ, जो है आ, मतलब latest update था रिजल्ट को लेके, और जो भी latest update आएगा वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगी। तो वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर कर दीजिएगा। Mharo Rajasthan पढ़ेगा भी बढ़ेगा भी, इसी लक्ष्य के साथ अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपका कोई भी नोटिफिकेशन या कोई भी अपडेट वीडियो से रिलेटेड मिस ना हो। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सबको मेरी तरफ से घनी घनी राम राम।